नमस्कार, आज के नागपुर हलचल में मैं ऐश्वर्या शिंदे आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
Maharashtra के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के जन्मदिन के अवसर पर जन्मदिन की पूर्व संध्या पर भाजपा एन जी ओ आघाड़ी के कार्यकर्ताओं द्वारा वरिष्ठ नागरिकों को निःशुल्क छतरी वितरण किया गया। पूर्व विधायक गिरीश व्यास, संजय भेंडे, मिलिंद माने, मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी, नरेश जुमानी, महेंद्र गुप्ता की प्रमुख उपस्थिति में बीना की मंगलवारी महेंद्र गुप्ता के जनसंपर्क कार्यालय में यह वितरण कार्यक्रम संपन्न हुआ। इस अवसर पर रविकांत तिवारी, संतोष गुप्ता, ब्रजमोहन उपाध्याय, मनोज ठाकरे, प्रवीण जुमानी, सुमित शुक्ला, अक्षय नांदेकर, डॉक्टर अनिल गिरी, रमेश कुराडे, भगवान कुंभारे, भावित सातपुते, राजेंद्र कुमार गुप्ता, विनोद उपाध्याय, रमेश धनराजनी, रंजना बंसोड़, योगिनी फुलसिंगे, रमन गुप्ता, विजय फुलवानी आदि कार्यकर्ताओं की उपस्थिति में केक काटा गया व छाते दिए गए। इस अवसर पर गिरीश व्यास ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी का कार्य गरीबों की सेवा करना एवं समय समय पर नेताओं के जन्मदिन पर सहायता कार्य करना है। उन्हें सोशल मीडिया के माध्यम से उप मुख्यमंत्री को शुभकामनाएं दी व कार्यकर्ताओं में मिठाई तथा उपहार बांटकर खुशियां जाहिर। ओ बी सी समाज को स्थानीय निकाय चुनावों में सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भाजपा ओ बी सी सेल द्वारा विदर्भ विभागीय कार्यालय धंतोली के सामने रमेश चोपड़े के नेतृत्व में जश्न मनाया गया। बड़ी संख्या में महिला कार्यकर्ता भी इसमें शामिल हुई। ढोल ताशे की धुन पर कार्यकर्ता थिरकते रहे। मिठाइयां भी बांटी गई। इस दौरान शहर अध्यक्ष प्रवीण दटके, चंद्रशेखर बावनकुले, मोहन मते, कृष्णा खोपड़े, उपेंद्र जी कोठेकर, विकास महात्मे, सुधाकर देशमुख, मिलिंद माने, गिरीश व्यास, अविनाश ठाकरे, रामभाऊ अंबुलकर, बालाभाऊ बोरकर, नीलेश टेकाडे, सारंग गोडबोले, सुमित पडोले, नरेश वर्डे, सुरेश तित्तरमारे, संजय चौधरी, नंदा जिचकार, कल्पना पांडे, दीप्ति घाटोले, सविता पाटणे, अर्चना डेहनकर, अश्विनी जिचकार, नलिनी बंजारी, अंजलि भोले सहित बड़ी संख्या में कार्यकर्ता शामिल हुए। बावनकुले ने कहा कि ओ बी सी को राजनीतिक आरक्षण के लिए पूर्व सी एम देवेंद्र फडणवीस पुरजोर तरीके से प्रयासरत थे। बीते ढाई वर्ष महाविकास आघाड़ी सरकार के कार्यकाल में टाइम पास किया जाता रहा। जैसे ही शिंदे फडणवीस सरकार आई तो उन्होंने दिल्ली जाकर वकील से भेंट की। यदि आज महाविकास आघाड़ी सरकार सत्ता में होती तो बांठिया आयोग की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश नहीं करती और ओ बी सी समुदाय को कभी उसका हक और न्याय नहीं मिलता। इधर शिवसेना ने ओ बी सी आरक्षण दिलाने के लिए पूर्व सी एम व शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray का आभार माना। किशोर पराते के नेतृत्व में गोलीबार चौक पर बड़ी संख्या में शिवसैनिकों ने पटाखे फोड़कर और मिठाइयां बांटकर ओ बी सी आरक्षण मिलने पर खुशी व्यक्त की। पराते ने कहा, Uddhav Thackeray ने बांठिया आयोग गठित किया और उसी आयोग की रिपोर्ट के आधार पर सुको ने आरक्षण देने का फैसला दिया। इस दौरान प्रवीण बर्डे, सुरेश साखरे, सुरेखा खोबरागड़े, पुरुषोत्तम कांद्रीकर, शेखर खरवड़े, श्रावण खापेकर, वसंता डोंगरे, आशीष कटारे, प्रफुल्ल तांडिये, किशोर राठौड़, नईम पटेल, राजेंद्र पुराणिक, अरविंद सावरकर, संजय कसोधन, अनिल दुर्गुरकर, रमेश पराते, किशोर ठाकरे, अविनाश लोखंडे, अर्पणा साखरकर, अंजुमन मजहर अली, सतीश डायरे सहित बड़ी संख्या में शिवसैनिक उपस्थित थे। पूर्व नागपुर के विधायक कृष्णा खोपड़े ने कहा कि नवनिर्वाचित राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू देश की प्रथम आदिवासी महिला है। उनके राष्ट्रपति बनने के पिछड़े वर्ग को आगे बढ़ाने में सहायता मिलेगी। भारतीय जनता पार्टी ने इसके पूर्व भी दलित और मुस्लिम समुदाय के गणमान्य व्यक्तियों को राष्ट्रपति बनने में योगदान दिया है। धर्म जाति के दृष्टिकोण से निरपेक्षता का संदेश भारतीय जनता पार्टी ने दिया है। इस आशय के विचार विधायक कृष्णा खोपड़े ने व्यक्त किए। नागपुर जिले में गुरुवार को दो सौ उनचास नए कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। कुल पॉजिटिव मामलों की संख्या बढ़कर पाँच लाख इक्यासी हजार नौ सौ तिरानवे हो गई है। इस बीच एक सौ दो व्यक्ति ठीक हो गए हैं। ठीक होने वाले व्यक्तियों की संख्या बढ़कर पाँच लाख सत्तर हजार दो सौ अड़सठ हो गई है। शहर में कुल सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर एक हजार तीन सौ छियासी हो गई है। गुरुवार को कुल मामलों में से नागपुर जिले के ग्रामीण नब्बे नए मामले दर्ज किए गए हैं, जबकि एक सौ उनसठ मरीज नागपुर शहर से सामने गए। गुरुवार को जिले में कोरोना वायरस संक्रमण से किसी की मौत नहीं हुई है। नागपुर जिले का रिकवरी रेट अट्ठानबे दशमलव चौदह प्रतिशत तक पहुंच गया है। मनपा आयुक्त एवं प्रशासक राधाकृष्णन बी द्वारा नागरिकों की मूलभूत शिकायतों के संबंध में दिए गए निर्देशानुसार जिला स्तर पर नागरिक समस्या समाधान केंद्र स्थापित किए गए। दरअसल पहले यह कोरोना नियंत्रण कक्ष हुआ करते थे। इन केंद्रों को नागरिकों का अच्छा प्रतिसाद मिल रहा है और गुरुवार तक जोनल स्तर पर नागरिक समस्या निवारण केंद्रों में सात सौ साठ शिकायतें प्राप्त हुई है और अब तक दस जोन में पाँच सौ पंद्रह शिकायतों का समाधान किया जा चुका है। सीवेज, पानी, स्वच्छता और स्ट्रीट लाइट के बारे में शिकायतें दर्ज करने के लिए एक नागरिक समस्या समाधान केंद्र स्थापित किया गया है। इसका लाभ आज नागरिक उठा रहे हैं। अब तक लक्ष्मीनगर जोन में प्राप्त एक सौ अट्ठाईस शिकायतों में से इकतालीस, धरमपेठ जोन में चौहत्तर में से इक्यानवे, हनुमान नगर जोन में दो सौ इक्यावन में से दो सौ इक्यावन, धंतोली जोन में पचासी में से छत्तीस तथा नेहरू नगर जोन में बासठ में से अड़तीस शिकायतों का समाधान किया जा चुका है। इस तरह गांधीबाग जोन में प्राप्त उनतीस शिकायतों में से तैंतीस, सतरंजीपुरा जोन में पैंतालीस में से छब्बीस, लकड़गंज जोन में आठ में से छह, असीनगर जोन में बावन में से बाईस तथा मंगलवारी जोन में सोलह में से ग्यारह शिकायतों का समाधान किया जा चुका है। शहर में एक और जहां कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं, वहीं पर अब बारिश शुरू होने के बाद से लगातार डेंगू के मरीजों की संख्या भी वृद्धि में हो रही है। गर्मी के दिनों में कूलर लगाने के बाद टंकियों में पानी जमा रहने तथा बारिश के दौरान कुछ स्थानों पर पानी जमा होने के कारण डेंगू की इल्लियां पैदा होने की जानकारी मनपा के स्वास्थ्य विभाग के ओर से उजागर की गई है। यही कारण है कि अब डेंगू प्रतिबंधात्मक उपाय योजनाओं को लेकर जोनल स्तर पर घरों में जाकर सर्वे होने की जानकारी डॉक्टर जस्मीन मुलानी ने दी।
उन्होंने बताया, गुरुवार को सभी जोन में टीमों की ओर से कुल चार हजार पाँच सौ पचपन घरों में सर्वे किया गया। इस अभियान में ग्यारह हजार सात सौ तेईस कंटेनर्स, एक हजार तीन सौ चार कूलर्स का निरीक्षण किया गया, जिसमें एक सौ बाईस घरों में डेंगू की इल्लियां पाई गई। एक सौ सत्ताईस कंटेनर तथा पचास कूलर में डेंगू की इल्लियां पाई गई। इसके अलावा सर्वे के दौरान डेंगू के कारण बुखार के सात मरीज भी मिले। राज्य में चल रही राजनीतिक उठापटक के बीच ही सर्वोच्च न्यायालय के आदेशों के अनुसार राज्य चुनाव आयोग ने स्थानीय निकाय चुनाव की प्रक्रिया को आगे जारी रखा। राज्य चुनाव आयोग के निर्देशों के अनुसार इक्कीस जुलाई को प्रभाग अनुसार अंतिम मतदाता सूची घोषित की गई। उल्लेखनीय है कि कुछ तकनीकी कारणों से अब तक अंतिम मतदाता सूची घोषित करने को दो बार टाला गया था। अंततः तमाम खामियों को पूरा करने के बाद अब गुरुवार को अंतिम मतदाता सूची की घोषणा की गई। अंतिम मतदाता सूची मनपा मुख्यालय के चुनाव विभाग के अलावा प्रत्येक जोनल कार्यालय पर भी चस्पा की गई। इसके अलावा लोगों के अवलोकनार्थ मनपा की वेबसाइट पर भी इसे प्रसारित किया गया। चूंकि अंतिम मतदाता सूची की घोषणा हो गई, अंततः अब राज्य चुनाव आयोग की ओर से चुनाव कार्यक्रम की घोषणा, साथ ही आचार संहिता लागू होने का इंतजार राजनीतिक दलों को है। बताया जाता है कि इसके पूर्व सोलह जुलाई को अंतिम मतदाता सूची घोषित की जानी थी, किंतु अचानक इसी दिन महानगर पालिका की कंप्यूटर प्रणाली द्वारा कंट्रोल चार्ट प्रोसेस करते समय प्रभाग स्तर के मतदाताओं के आंकड़े में अंतर दिखाई दिया। मनपा अधिकारियों की करतूत को देखकर आजकल आम जनता हैरान परेशान है। ताज़ा तरीन मामला प्रभाग छियालीस का है। यहाँ शारदा चौक रोड पर एक बिल्डर का काम चल रहा है। भवन को बनाने के लिए बिल्डिंग मटेरियल यानी रेत, बालू, गिट्टी, ईंट आदि रोड पर गिराया जा रहा है। इससे वाहन चालकों को परेशानी हो रही। यातायात जाम की समस्या से परेशान कुछ लोगों ने बुधवार को पूरे मामले का वीडियो बनाकर एन एम सी के हनुमान नगर जोन के सहायक आयुक्त हरीश राउत को भेज दिया। साथ ही सड़क से बिल्डिंग मटेरियल को हटाने का अनुरोध किया। राउत ने त्वरित कार्रवाई करते हुए मनपा के दस्ते को रोड से बिल्डिंग मटेरियल हटाने का निर्देश दे दिया। इसके बाद आनन फानन में मनपा के कर्मचारी मौके पर पहुंच गए। वे सारा बिल्डिंग मटेरियल जे सी बी की मदद से टिप्पर में डालकर ले गए। इस दौरान मनपा कर्मियों और बिल्डर के बीच तीखी नोकझोंक हुई। उसने धमकी दी कि एन एम सी में बड़े अधिकारियों से उसकी जान पहचान है, इसलिए मनपा कर्मियों को इस कार्रवाई का खामियाजा भुगतना पड़ेगा। खैर, मनपा की कार्रवाई से आसपास के लोगों ने राहत की सांस ली, परंतु अगले ही दिन उनकी यह खुशी काफूर हो गई। झिंगाबाई टाकली में शराब की नई दुकान को लेकर लोगों में नाराजगी है। बुधवार को दुकान के विरोध में स्थानीय नागरिक रास्ते पर उतर गए। इससे तनाव का वातावरण निर्माण हो गया। झिंगाबाई टाकली के झंडा चौक पर स्थित तिरुपति अपार्टमेंट के एस के बार खुल गया है। नागरिक इसका विरोध कर रहे हैं। नागरिकों का कहना है कि बार के बिल्कुल सामने बस स्टॉप है, बहुत करीब हनुमान मंदिर, शिव मंदिर और बौद्ध विहार है। यहाँ परिसर की महिलाएं रोजाना पूजा करने जाती है। शराब की दुकान खुलने से परिसर का वातावरण खराब होगा, इसलिए यहाँ शराब की दुकान को अनुमति नहीं मिलनी चाहिए। बड़ी संख्या में नागरिकों की जामवाड़ा होने की जानकारी मिलते ही मानकापुर पुलिस भी मौके पर पहुंच गई।
कोई अप्रिय घटना न हो इसलिए बंदोबस्त लगाया गया है। विधायक विकास ठाकरे के नेतृत्व में नागरिकों ने जिलाधिकारी, पुलिस कमिश्नर और राज्य उत्पादन शुल्क विभाग के अधीक्षक को ज्ञापन सौंपा। नागरिकों ने चेतावनी दी है कि यदि यह बार शुरू हो तो बड़े पैमाने पर जन आंदोलन किया जाएगा।
भारतीय स्वर्णकार समाज और वाठोड़ा स्वर्णकार परिवार की ओर से दसवीं और बारहवीं के उच्च मेधावी विद्यार्थियों का सत्कार किया गया, जिसमें मुख्य रूप से सर्वमानव सेवा संघ के संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा, भारतीय स्वर्णकार समाज के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुधाकर राव बैतुले, द्वारकाधीश प्रतिष्ठान की अध्यक्षा अंजलि अनासाने उपस्थित थे। कार्यक्रम की शुरुआत प्रमुख अतिथि के हस्ते संत नरहरि महाराज के प्रतिमा को पुष्पमाला पहनाकर तथा दीप प्रज्वलित कर किया गया। इस अवसर पर दसवीं के नब्बे प्रतिशत से ऊपर विद्यार्थियों का तथा बारहवीं के अस्सी प्रतिशत से ऊपर अंक प्राप्त किए विद्यार्थियों का सत्कार मोमेंटो एवं पुष्पगुच्छ देकर किया गया। सुभाष कोटेचा ने अपने वक्तव्य में कहा कि कुछ विद्यार्थियों का सत्कार हुआ है, लेकिन जिनका नहीं हुआ है उन्होंने अपनी पढ़ाई की पद्धति में परिवर्तन करते हुए उच्च गुणवत्ता प्राप्त करने का प्रयत्न करना चाहिए। इस अवसर पर मेधावी विद्यार्थियों के माता पिता का भी सत्कार किया गया। इस अवसर पर मुख्य रूप से मानव सेवा संघ के प्रीतम बोकड़े, प्रशांत बोरकर तथा स्वर्णकार समाज से नीलेश सातफले, मुकुंदराव सहाने, नंदू बंसोड़, अनिल खरवड़े, दत्तराज श्रीरंग, नरेश म्हस्के, प्रवीण कारमोरे, रीता रोकड़े, सुचिता रोकड़े, दुर्गा चित्रिव, ललिता रोकड़े, रोशनी गुरव आदि उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन दिनेश येवले ने किया तथा विनोद निनावे ने मान्यवरों का आभार माना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने देश की सबसे बड़ी एकीकृत ऊर्जा कंपनी एन टी पी सी limited के लिए पी एस यू के शीर्ष अधिकारी जयकुमार श्रीनिवासन की निदेशक के रूप में नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। इससे पहले श्रीनिवासन निदेशक एन एल सी इंडिया के रूप में कार्यरत थे। ये एक जीवाश्म ईंधन खनन और थर्मल पावर जनरेटिंग कंपनी है। जयकुमार मूल रूप से नागपुर के निवासी है। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा सरस्वती विद्यालय नागपुर से की और नागपुर विश्वविद्यालय से स्नातक और उपाधि प्राप्त की है तथा आई सी एम ए नागपुर अध्याय के छात्र भी रहे। उनके पास वित्त, लेखा, कराधान, वाणिज्यिक, बिजली विनिमयन, नवीनीकरणीय, I T और परियोजना विकास क्षेत्रों में राज्य और केंद्रीय सार्वजनिक उपक्रमों में बिजली और खनन क्षेत्र में तीस से अधिक वर्षों का अनुभव है, जिसमें बोर्ड मेंबर के रूप में आठ साल का अनुभव भी शामिल है। एन सी एल इंडिया लिमिटेड में अपनी सेवा से पहले उन्होंने अगस्त दो हज़ार सत्रह में Maharashtra राज्य विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड में निदेशक और M S E B holding company limited में निदेशक के रूप में कार्य किया था। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत केंद्र और राज्य सरकार के निर्देशानुसार नागपुर महानगर पालिका क्षेत्र में अठारह वर्ष से अधिक उम्र के सभी लोगों का कोविड निवारक बूस्टर डोज देने के लिए मुफ्त टीकाकरण अभियान प्रारंभ हो गया है।
कोरोना वायरस से बचाव के लिए नागपुर महानगर पालिका द्वारा हर घर दस्तक अभियान के माध्यम से सभी पात्र व्यक्तियों को घर पर बूस्टर डोज दिया जा रहा है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर नागपुर महानगर पालिका प्रशासन ने ये सुनिश्चित करने के लिए एक महत्वपूर्ण पहल की है। अगले पचहत्तर दिनों तक चलने वाले इस टीकाकरण अभियान में अधिक से अधिक नागरिकों को बूस्टर डोज लेने का आह्वान मनपा प्रशासन ने किया है। मौजूदा पचास स्थायी टीकाकरण केंद्रों के अलावा अधिकतम लाभार्थियों के टीकाकरण के लिए नब्बे नई टीकाकरण टीमों का गठन किया गया है। इन दस्तों में नर्स, वेरीफायर और आशा सेवकों का समावेश है। इसके अलावा सरकारी कार्यालयों, स्कूलों, कॉलेजों, मॉल, निजी प्रतिष्ठानों, कारखानों, कंपनियों और अन्य सभी प्रतिष्ठानों में भी विशेष टीकाकरण शिविर आयोजित किए जा रहे हैं। बड़ी संख्या में लाभार्थी इसका लाभ उठा सकते हैं। जो प्रतिष्ठान अपने कर्मचारियों के टीकाकरण के लिए एक विशेष शिविर आयोजित करना चाहते हैं, वे निकटवर्ती प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र या नागपुर महानगर पालिका के क्षेत्रीय चिकित्सा अधिकारी से संपर्क कर सकते हैं। विदर्भ के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाडिया द्वारा देश की पहली आदिवासी महिला के राष्ट्रपति बनने पर द्रौपदी मुर्मू को बधाई दी गई। हर्ष व्यक्त करते हुए मेहाडिया ने कहा कि एन डी ए सरकार ने द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति का प्रत्याशी बनाकर भारत के आदिवासियों को बहुत बड़ा उपहार दिया है। ये दरअसल डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर द्वारा बनाए गए संविधान की देन है। आज एक आदिवासी समाज की महिला को देश की राष्ट्रपति बनने का सम्मान प्राप्त हुआ। चेंबर के वरिष्ठ उपाध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा ने कहा कि मुर्मू एक बहुत गरीब परिवार की आदिवासी महिला, जिसने अपने जीवन में बहुत ही कठिन परिश्रम व संघर्ष करते हुए स्थानीय नगर पालिका के पार्षद से लेकर विधायक, मंत्री व राज्यपाल बनने का सफर पूरा किया। वे अपनी तमाम जिम्मेदारियों बहुत ही शानदार तरीके से निभा चुकी है और इसी का पुरस्कार उन्हें आज मिल रहा है। चेंबर के सचिव राम अवतार तोतला ने कहा कि एन डी ए समर्थित उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू और विपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा के बीच टक्कर होनी थी, किंतु राजनीतिक विशेषज्ञों ने मुर्मू की एकतरफा जीत की भविष्यवाणी की, जो कि सत्य साबित हुई। congress अध्यक्षा सोनिया गांधी को ई डी कार्यालय में बुलाकर पूछताछ किए जाने के विरोध में नागपुर शहर congress के अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे के नेतृत्व में पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार के विरोध में जमकर नारेबाजी की। इसके पश्चात सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने गिरफ्तारी देकर अपना रोष प्रकट किया। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय समाज के विभिन्न वर्गों की आवश्यकताओं के अनुसार कई क्षेत्रों में पाठ्यक्रम प्रदान करता है। पत्रकार बैठक में क्षेत्रीय केंद्र नागपुर के वरिष्ठ क्षेत्रीय निदेशक डॉक्टर पी शिवस्वरूप ने कहा कि जुलाई दो हज़ार बाईस के प्रवेश सत्र के लिए दो सौ अट्ठावन कार्यक्रम ओपन और डिस्टेंस लर्निंग मोड के माध्यम से और पैंतालीस कार्यक्रम ऑनलाइन मोड के माध्यम से पेश किए जा रहे हैं।
कुछ नए शुरू किए गए कार्यक्रम इस प्रकार है: खाद्य सुरक्षा, रसायन विज्ञान, जैव रसायन, सूक्ष्म जीव विज्ञान या किसी भी संबंधित विज्ञान के क्षेत्र में एम एस सी कोर्स प्रारंभ की जा चुकी है और कोई भी स्नातक छात्र पात्र है। इसमें पार्श्व प्रवेश निकास विकल्प है कि प्रथम वर्ष पूरा होने के बाद P G D F S Q M diploma पूरा होगा। P G D F S Q M वाला कोई भी व्यक्ति सीधे द्वितीय वर्ष में प्रवेश ले सकता है। व्यावसायिक उद्यम स्थापित करने हेतु B A M S M E course उपलब्ध है, जो एक इच्छा उद्यमी बनने के लिए उपयुक्त ज्ञान और कौशल विकसित करने में मददगार साबित होता है। कोई भी दसवीं बारहवीं पास विद्यार्थी इस कोर्स में प्रवेश के लिए पात्र है। इसके अलावा एम ए कार्यक्रम भी उपलब्ध है, जो हिंदी में पेशेवर लेखक के उद्देश्य से इस शैक्षणिक सत्र से शुरू की गई है। अजय पांडे चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से भरतवाड़ा मराठी प्राथमिक शाला में जरूरतमंद व गरीब विद्यार्थी को मान मेडिकल प्राइवेट लिमिटेड के संस्थापक जीतू बेलानी की ओर से बच्चों को नोटबुक वितरित किए गए और उनका मार्गदर्शन किया गया, जिससे वे उनके उज्जवल भविष्य की ओर आसानी से बढ़ सके। इस अवसर पर अजय पांडे चैरिटेबल ट्रस्ट के अध्यक्ष पूर्व नगर सेवक मनोज गावंडे, धीरज आगाशे व अन्य मान्यवर उपस्थित थे। उर्दू कल्चरल कमेटी व कारवान ए अदब मल्टीपर्पज सोसाइटी के संयुक्त तत्वाधान में मोमिनपुरा स्थित अब्दुल जलील चौधरी समाज भवन में इतिहासकार एवं शायर डॉक्टर मोहम्मद शरफुद्दीन साहिल के सम्मान में जश्न साहिल एवं मुशायरे का हर्षोल्लास से आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता ताजाबाद ट्रस्ट के चेयरमैन प्यारे खान ने की। प्यारे खान के हाथों इतिहासकार डॉक्टर शरफुद्दीन साहिल का सत्कार किया गया। साथ ही इस दौरान नागपुर एवं कामठी शहर की विभिन्न तंजीमों की ओर से शरफुद्दीन साहिल का सम्मान किया गया। इस दौरान प्यारे खान ने कहा कि इतिहासकार एवं शायर डॉक्टर शरफुद्दीन साहिल देश भर में नागपुर वासियों का नेतृत्व करते हैं। उर्दू साहित्य में भी उनका बड़ा योगदान रहा है। शरफुद्दीन साहिल नागपुर का गौरव है। कार्यक्रम में शायर अल्ताफ जिया मालेगावी, वाहिद अंसारी, सरवर कमाल, राशिद राही, डॉक्टर खालिद नैयर आदि शायरों ने अपनी रचनाएं पेश की। कार्यक्रम का संयोजन शायर नईम अंसारी ने किया। नौशाद अली हैदरी ने मंच संचालन किया और धन्यवाद ज्ञापित किया। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए फिरोज कमाल, जावेद इकबाल अलकौसर, मस्जिद अंसार नगर कमेटी के अध्यक्ष हाजी अलीमुद्दीन कल्लू भाई, पूर्व पार्षद कामिल अंसारी, शारिक पटेल, जावेद अख्तर आदि ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। प्रतिवर्ष अनुसार इस वर्ष भी निशानगढ़ सेवा मंडल नागद्वार की ओर से मेले में आने वाले भक्तों के लिए तेईस जुलाई से दो अगस्त दो हज़ार बाईस तक यात्रियों की सेवा के लिए महाप्रसाद के लिए मंडल की ओर से नागपुर से दो लंगर की गाड़ियां पचमढ़ी नागद्वार क्षेत्र में भेजी गई है।
पिछले बाईस वर्षों से मंडल यह सराहनीय कार्य कर रहा है। ये यात्रा भारी बारिश के सीजन में होती है। इस यात्रा में प्रतिवर्ष करीब सात से आठ लाख लोग शामिल होते हैं। इस यात्रा को विदर्भ Maharashtra के छोटे अमरनाथ की पदवी दी जाती है। ये कार्यक्रम काजली नागद्वार स्थित निशानगढ़ मंडल के प्रांगण में होता है। मंडल की ओर से सुबह सात बजे से नाश्ते की शुरुआत की जाती है। उसके बाद सुबह दस बजे से रात को दस बजे तक चलता है। मंडल में प्रतिदिन पंद्रह हजार लोग प्रसाद का लाभ लेते हैं। महाप्रसाद में संपूर्ण भोजन की व्यवस्था होती है। भक्त लोगों को रात में टेंट में निःशुल्क सोने की व्यवस्था भी दी जाती है। उसके पश्चात डॉक्टर दवाओं की भी व्यवस्था की जाती है। पिछले दो सालों से कोविड के कारण ये यात्रा संभव नहीं हो पाई है। उम्मीद लगाई जा रही है कि इस साल ये यात्रा सफल हो। गुरुवार को गो फर्स्ट की फ्लाइट ने रात आठ बजे यात्रियों समेत मुंबई के लिए टेक ऑफ किया था। अचानक थोड़ी देर उड़ान भरने के बाद हवाई जहाज से ईंधन लीक होने लगा। एक सतर्क यात्री की नजर इस पर पड़ी। उसने तुरंत क्रू को सूचित किया। पायलट ने तुरंत एयर ट्रैफिक कंट्रोल को घटना की सूचना दी और प्लेन को दोबारा नागपुर एयरपोर्ट पर सुरक्षित लैंड कराया गया। कोई हताहत नहीं हुई है। सतर्क यात्रियों और क्रू की बदौलत एक बड़ी दुर्घटना टल गई है। यात्रियों को दूसरी फ्लाइट से मुंबई भेजने की तैयारी की जा रही है। घटना की जांच की जा रही है और ईंधन के लीकेज के कारण का पता लगाया जा रहा है।
तो नागपुर हलचल में आज इतना ही। कल फिर मिलेंगे, देखते रहिए VKB News. नमस्कार।